सर, एपीएन को पहले तो टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आपको पता है सर कि पचहत्तरवां साल देश आज़ादी का मनाने जा रहा है, तो इसके बारे में सर आप क्या सोचते हैं और आपके क्या विचार है? लॉन्ग टर्म जो देश की एक बड़ी पिक्चर है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं सर?
अ, स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा था कि जो देश अपने खुद को पहचानता है, स्व को पहचानता है और उसके आधार पर आगे बढ़ता है, वही प्रोग्रेस कर सकता है। और इसलिए मेरी, अ, मेरे विचारों से भारत को आज़ादी 75 साल पहले मिली, इसलिए ये आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। लेकिन मोदी जी जब प्रधानमंत्री बने तब सही माने में भारत स्वतंत्र होना शुरू हो गया। आज़ादी होना मतलब हम अंग्रेज़ों के चुंगल से बाहर निकले, लेकिन मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद हम अपने तंत्र से, इस भारत की मिट्टी में बने हुए विचारों से, यहाँ के संस्कारों के आधार पर सरकार चलने लगी। लोगों के अंदर नेशनलिज्म की स्ट्रांग फीलिंग आई, फ्रस्ट्रेशन जो था वो दूर हो गया। अब भारत कुछ बन सकता है वाली बात आ गई। और मोदी जी ने जो न्यू इंडिया का स्वप्न हम सब लोगों के सामने रखा है, बड़ी तेज़ी से स्वदेशी, स्वभाषा, स्वभूषा, स्वसंस्कार, सभी जगह पर आपको स्व देखने को मिलता है जब से मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं। इस देश के अंदर गरीबों का अकाउंट खुलने के लिए लगभग 70 वर्ष लगे। इस देश के अंदर गरीबों को बीमा मिलने के लिए, गरीबों के घर में, घर में से चूल्हा बाहर जाने के लिए, गरीब के घर में शौचालय आने के लिए 70 साल लगे। ये एक बहुत बड़ी आयरनी थी, लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने इसको दूर किया। अब जब तक युवाओं की बात है, मोदी जी कहते हैं कि 2050 में भारत कैसे होगा, इसके बारे में हम लोगों ने सोचना चाहिए। मतलब आने वाले जो 25-27 साल है, इसके बारे में हमने अभी से प्लानिंग करना शुरू करना चाहिए। ये कौन बनाएगा 2050 का विश्वगुरु भारत, ये कौन बनाएगा? तो आज का युवा बनाएगा। बहुत बड़ा संयम रखने की बात है।